नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित। स्वागत करता हूं knowledge gate प्लेटफॉर्म पे इस प्लेलिस्ट में जहां पर हम डिस्कशन कर रहे हैं टीओसी और dfa पे एडिशनल काम हम कर रहे हैं। हो सकता है आपको थोड़ा बोर भी लग रहा है, मुझे पता नहीं, बहुत सारे वीडियोस आ गए हैं, बट जरूरी है sir. Whether it is PDA, whether it is Turing machine, उन सब का अंडरस्टैंडिंग भी यहीं से होके निकलता है। तो यहाँ पर जब तक सॉलिड तरीके से काम नहीं कर लेंगे ना, तब तक उसका मजा आएगा नहीं। So I hope you follow each and every video. 5 tuple पढ़ के dfa को नहीं समझा जा सकता, डिजाइन करके ही समझा जा सकता है। इतनी मशीन बना डालिए कि एग्जाम में जो मशीन पूछे आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, पीएसयू में, वो पहले कभी ना कभी आपने देखी या बनाई हो, है ना। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हर एक पॉसिबल पैटर्न एक बार आपको टेस्ट करा दूं, so that you are very much ready for the exam. So in that sequence इस वीडियो में एक नया पैटर्न ट्राई करेंगे जहां पर हम रिलेटिव पोजीशन फिक्स करते हैं कि इस पोजीशन पे नंबर होना चाहिए and that position may be either from the left hand side और from the right hand side. तो उसी तरह के पैटर्न यहाँ पर है। पहले nth position अगर लेफ्ट हैंड साइड से कोई फिक्स कर रहा है, ये हालांकि थोड़ा सा आसान लॉजिक होता है, तो उसको कैसे ट्राई करेंगे, will conclude that idea. Then वही पोजीशन अगर हम राइट हैंड साइड से देखें तो थोड़ा सा टफ हो जाएगा, तो कैसे ट्राई करेंगे, and then will have a homework question. तो this is going to be great video. इस पैटर्न पे कई बार एग्जाम में क्वेश्चन टच कर चुका है। So let me directly go to the question. पहले अब मैं चाहता हूं आप तसल्ली से पूरा पैटर्न पढ़ लीजिए क्या बोल रहा है। Design a minimal DFA that accepts all the strings over the alphabet A comma B such that in every accepted string second symbol from left end is B. तो इनपुट अल्फाबेट तो सेम ही है, उसमें कोई नया काम इसने किया नहीं। तो what is sigma? Sigma is A comma B as usual, but आगे क्या बोल रहा है, लेफ्ट एंड। तो अगर मैं ऐसा करके कुछ रैंडम स्ट्रिंग बनाना शुरू करूं, पहला सिंबल क्या है कोई फर्क नहीं पड़ता, लेफ्ट तो ये वाला हुआ ना, this is left. पहला सिंबल क्या कोई फर्क नहीं पड़ता, but the second symbol must be B. उसके बाद कितने सिंबल है, है भी के नहीं है, है तो क्या है, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। तो पहले प्रॉब्लम समझ लेना जरूरी है that second symbol from left end must be B, ये कैसे बना है। अगेन बोलूंगा वीडियो पॉज करो, एक ट्राई खुद से करो, वरना मैं आगे इधर बढ़ रहा हूँ, है ना। तो क्या करना पड़ेगा सर, पहले तो I think state change कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहला सिंबल क्या है कोई फर्क नहीं पड़ता, so allow me to change state, either it can be A और B and let me go to Q1। अब यहाँ है सारे मुद्दे की बात, ये बोल रहा है second symbol must be B only, उसमें कोई नेगोशिएशन नहीं चाहिए। तो ठीक है, जैसा बोल रहा है ऐसा करते हैं। तो सेकंड सिंबल हम लिखते हैं B और हम पहुंच जाते हैं सर Q2 पे। और अगर B नहीं तो क्या करें, इस बात को यही आप बोलो तो कंप्लीट किए देता हूं। So you can have anything, but मैं आपको भी पकड़ के लेके जाने वाला हूं डेड स्टेट पे। What is dead state? जहां पे एक बार आप पहुंचे तो वहां से फाइनल पे जाने का कोई रास्ता नहीं है। So this is the idea. Yes, अब यहाँ देखिए, एक बार आप पहुंचे Q2 पर तो अब क्या करेंगे बताएं।
सर कुछ करने की जरूरत नहीं, एक ही तो कंडीशन थी जो बोला था कि सेकंड सिंबल भी होना चाहिए, सेकंड सिंबल भी है। अब इसके आगे सिंबल्स है कि नहीं, किस ऑर्डर में, मेरे को क्या फर्क पड़ता है। So is it okay if I take a self loop here only and I will say loop लगा दो a comma b and this is only the final state, काम तो करेगा मेरे को लग रहा है। So there you have a DFA which will work fine for any string जहां पे सेकंड पोजीशन पे बी बैठा हुआ है। एक बार इसको देखिए, बी तो अपनी जगह बैठ गया, ये क्वेश्चन आपके दिमाग में बैठ पा रहा है कि नहीं, उस पर ट्राई करिए। And then using the same idea अगर मैं थोड़ा पैटर्न चेंज कर दूं अब, so now the symbol is not B, symbol is A and the fourth position from the left hand side. So again मेरे को लग रहा है now you can follow the idea, दिमाग में पैटर्न क्लियर है। इसका मतलब पहला तीन सिंबल कुछ ना कुछ होना चाहिए, हालांकि वो सिंबल क्या है मेरे को फर्क नहीं पड़ता, but the fourth symbol must be A only, fourth symbol A होना चाहिए। उसके बाद अगेन कितना है, किस लेंथ का, अगेन कोई फर्क नहीं पड़ता। ये पैटर्न है सर, बताइए कैसे काम करूं। तो स्टार्ट करता हूं and let me start with Q naught only. तो Q naught से बताइए, पहला symbol can be anything, it can be A और B. Second symbol again it can be anything, A और B. Third symbol again it can be anything, A और B. And now you come to the fourth symbol. ये एजेंडा की बात है, यहाँ ए और बी मत कर दीजिएगा, इस बार बोल रहा है ए ही होना चाहिए। तो Q3 पे ए आया तो मैं पहुंचूंगा सर Q4 पे and this is like final. और अगर बी आया तो ये सर आइडिया होल्ड नहीं करेगा। Let me say this is Q5 और ये कर लेता हूँ डेड। अगेन फोर्थ सिंबल ए है, उसके बाद कितने सिंबल आएंगे, आएंगे भी कि नहीं आएंगे, मेरे को उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। सो Q4 को कर देते हैं final with a dead state. तो बहुत सिंपल पैटर्न और बहुत शानदार तरीके से ये पूरा पैटर्न हमने ट्राई किया है। I hope ये पूरा आइडिया आपको समझ आ रहा होगा। और एक छोटी सी बात अगर आपने नोटिस की हो, इसको कंक्लूड कर देता हूं। जब सेकंड सिंबल हमने फिक्स किया तो नंबर ऑफ स्टेट्स कितने आए? नंबर ऑफ स्टेट्स आए 4। सो बेसिकली 2 + 2 कर दिया। जब फोर्थ सिंबल हमने फिक्स किया तो नंबर ऑफ स्टेट कितने आए? 6। तो बेसिकली यहां पर भी 2 किया है ना। तो इस बात का मतलब है कि इस तरह के पैटर्न में जब भी आपसे क्वेश्चन पूछे कि लेफ्ट हैंड से पोजीशन फिक्स कर रहा तो आंसर क्या वो बोलो n + 2। कोई आपसे पूछ ले हाँ आने वाले साल में suppose this this is blah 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 and the 2024th position from left hand side will be this, बताओ कितना स्टेट बनेगा। तो एग्जामिनर ये चेक कर रहा है कि यार आपको पैटर्न पता है कि नहीं, पैटर्न पता है तो you know 2 2 2 2024 + 2, so thereby 2026 will be the answer. Yes, अब ये बात सिंपल थी, मजा यहाँ पे आएगा। ये क्वेश्चन पढ़ो now, this will be fun. क्या बोल रहा है sir?
Design a minimal DFA that accepts all the strings over the alphabet A comma B such that every accepted string second symbol from the right end must be B. Right end. तो स्ट्रिंग कुछ भी हो सकता है, कितने भी लेंथ का हो सकता है, राइट एंड मतलब एंड से देख रहा है, यानी कि आसान भाषा में बोलूं तो स्ट्रिंग का लेंथ कुछ भी हो, लेकिन जो सेकंड लास्ट सिंबल है ना वो भी होना चाहिए। इस तरह का मशीन बनाना है। अब सर इस तरह का मशीन बनाना, सोचना, इस पे काम करना ना, टू बी वेरी ऑनेस्ट इतना आसान काम नहीं है। क्यों मैं बोलता हूं, आप सुनो मेरी बात। जब आप इस सिंबल पर होंगे तो आपको ये पता नहीं होगा कि ये सेकंड लास्ट सिंबल है, आपको थोड़ी पता आगे स्ट्रिंग खत्म होने वाली है। और जब आपको ये पता लगेगा कि ये सेकंड लास्ट सिंबल था तब आप इस पे होंगे नहीं। वीडियो को पॉज करिए, दिमाग लगाइए और सोचिए इसको बनाएंगे कैसे, तब मजा आएगा। या फिर वही बात, क्वेश्चन सॉल्व हुआ तो समझो मर गया सर, फिर उसमें जान नहीं बची। अभी इसमें जान है, now you can think कि कैसे बनाएंगे। हम मैं आगे काम करता हूँ। तो देखिए अगेन पैटर्न कैसे चलेगा, ये Q0 से मैं स्टार्ट करूंगा ऑब्वियसली, यार हम तो हमेशा अपने पैटर्न के लिए बनाते हैं। तो स्मॉलेस्ट पॉसिबल स्ट्रिंग जो एक्सेप्ट होगी वो या तो BA होगी, सबसे छोटा स्ट्रिंग दो लेंथ का तो होना ही चाहिए, या तो BB होगी। तो एक बात तो मेरे को पता है, अगर B आएगा सर तो मैं आगे बढ़ूंगा। मान लीजिए मैं पहुंचा Q1 पे, Q1 final नहीं है बट इसके बाद कुछ भी आए तो अगर इसके बाद A आता है तो भी ये फाइनल है, और अगर इसके बाद B आता है सर तो भी ये फाइनल है। ये बात, दोनों बातें देखिए समझ पा रहे हैं क्या? So Q0 Q1, let me name this as Q2 and let me name this as Q3। Basic pattern तो हमने बना लिया जो हर बार हम करते हैं। बेसिक पैटर्न बनाने के बाद हमारा एजेंडा क्या होता है, मशीन को कंप्लीट करना है। अभी कंप्लीट कैसे करना है वो सोचना शुरू करते हैं। तो स्टार्टिंग में अगर ए आए तो मेरे को लगता नहीं किसी को कोई प्रॉब्लम होना चाहिए। डेड स्टेट का तो कोई मैकेनिज्म है नहीं, वैसे भी एंडिंग वाला पैटर्न है काइंड ऑफ लास्ट और second last. This is done. Q1 already complete है। अगर Q3 पे मैं हूं, BB आया है और कितना भी B आता रहे, इससे कोई प्रॉब्लम होगा? I don't think so. तो आप यहां पर लूप कर सकते हैं। BB आने के बाद अगर A आए तो भी, क्योंकि अभी A है बट सेकंड लास्ट सिंबल तो B था, तो मैं स्टेट चेंज कर रहा हूं क्योंकि Q2 पे चला जाता हूं, बट है ये अभी फाइनली। यहां जाके सोचना पड़ेगा। Q2 पे आप हो, अभी लास्ट सिंबल A है, हालांकि सेकंड लास्ट सिंबल B था। अब अगर दोबारा A आए तो क्या करेंगे? Now I can take you back to initial state because अब इसमें कोई ताकत बची नहीं है। हालांकि अगर B आया तो अभी एक्सेप्ट नहीं होगा, बट फिर दोबारा से उसके बाद जो भी आएगा वो एक्सेप्ट वाली कहानी चालू हो जाएगी। So this is the final machine जो क्या करेगा sir, it is going to accept every possible string जहां पे सेकंड लास्ट सिंबल B होगा।
और ये बड़ा कमाल का आइडिया है। अगर आप पूरी प्लेलिस्ट ध्यान से देखते आ रहे हैं और काम कर रहे हैं मेरे साथ, तो आप भी उतना ही इंजॉय कर पा रहे होंगे जितना मैं कर पा रहा हूँ, because ये डिजाइन करना, ये सोच पाना पहली बार में आमतौर पर बहुत मुश्किल काम होता है, है ना। अगर आपने ट्राई भी किया अच्छे से then also I congratulate you. अब प्रॉब्लम ये है कि ये तो चलो ठीक है, छोटा केस था हमने बना लिया, बड़े केस में कैसे करेंगे? If somebody ask you third position, fourth position, 10th position from right hand side, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा बनाना। अब यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट ट्रिक समझाता हूँ। शॉर्टकट ट्रिक क्या है इसका? इमेजिन करिए ये केस हमने किसके लिए बनाया, ये केस हमने बनाया second last symbol from B। एक केस और बनाता है third last symbol from B के लिए। उसको मैं ऐसे नहीं बनाता जैसा आप जानते हैं स्टार्टिंग में हमने ऑब्जर्व किया है, क्या किसी भी Finite Automata को, dfa को हम ट्रांजिशन डायग्राम के साथ साथ टेबल से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं? हाँ। तो आपको कुछ ट्रिक समझाता हूँ। राइट हैंड साइड पे, जैसे लेफ्ट हैंड साइड पे ट्रिक क्या थी, n+2 थी ना, कि जो भी पोजीशन होगा +2 करो। यहाँ पे रूल क्या चलता है, यहाँ पे चलता है 2 की पावर n। मतलब अब जैसे ये जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किया, ये राइट हैंड साइड से सेकंड पोजीशन का क्वेश्चन था ना, तो सेकंड पोजीशन का था, इसलिए 2 raised to power 2 answer हो गया 4। अभी अगर हम बनाए थर्ड पोजीशन तो गेम क्या हो जाएगा, 2 की पावर 3। तो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितने होंगे, 8 होंगे, मेरे को पहले से पता है। तो मैं क्या करता हूं सर, विद your permission, इस बार डायग्राम के बजाय टेबल बनाते हैं, 8 स्टेट है, नाम लिखना शुरू करता हूं। Q0, Q1, Q2, then Q3, then Q4, Q5, Q6 and Q7। देखो इतना तो कर ही सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हमने टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स बना लिए, है ना। अब आप बोलोगे सर स्टेट्स बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, वो तो चलो बना लिया, पूरा गेम तो ट्रांजिशन का है, ट्रांजिशन कैसे करेंगे वो भी आपको बता देता हूँ। तो आप क्या करिए, it's a trick idea, आप left to right top to down जितने स्टेट भरते जाओ, left to right top to down जितने स्टेट भरते जाओ। तो कैसे भरोगे बताओ? So you can go like Q0, Q1, then Q2 and Q3, then Q4 and Q5, then Q6 and Q7। यहां तक खत्म हो गया, फिर से चालू करो, Q0 and Q1, again Q2 and Q3, then you have Q4 and Q5, and then you can have Q6 and Q7। इतनी बात भी कंप्लीट हो गई। तो टोटल स्टेट क्या है वो भी समझ आ गया, ट्रांजिशन क्या है वो भी समझ आ गया। सर फाइनल कौन सा होगा? The lower half state will be final. मतलब टोटल कितना स्टेट है, 8 है, 8 को 2 से डिवाइड करो कितना बचेगा, 4 बचेगा ना, नीचे के 4। सो 1, 2 3 4, ये हो गए फाइनल। अब सर ये कॉलम, जाहिर सी बात है दो सिंबल ए कॉमा बी, तो रूल क्या कहता है, जो भी सिंबल आपको एक्सेप्ट कराना है उसको आप सेकंड कॉलम में रखो। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए अभी हमने बनाया सेकंड लास्ट सिंबल बी था ना, चलो ए के लिए बनाते हैं, the third last symbol must be A. तो what you can do is A को इधर रख दो, बी को इधर रख दो, क्या फर्क पड़ता है। Now there you have a machine, obviously initial state तो Q not ही है। There you have a machine, आप इसे 10-5 स्ट्रिंग पर चला के देखना, ये स्ट्रिंग वो ये मशीन, ये Finite Automata है, deterministic, minimal deterministic finite automata, वो सारे स्ट्रिंग एक्सेप्ट करेगा जिसमें थर्ड लास्ट सिंबल ए होगा, क्योंकि वो मैंने सेकंड कॉलम में रखा है, वरना नहीं करेगा। This is the trick. तो पहली बात तो इस पैटर्न को आमतौर पे एग्जामिनर बहुत ज्यादा इन्वेस्टिगेट करे जरूरी नहीं है, बट अगर कोई करता भी है then you must know the idea. Number of states के फॉर्मूला क्या है सर? नंबर ऑफ स्टेट के लिए फॉर्मूला है 2 की पावर n। तो अगर कोई बोल दे fourth position from the right hand side must be something something, तो 2 raised to power 4, you know 16 is going to be the correct answer. और एग्जामिनर इसलिए पूछ रहा है देखने के लिए कि फॉर्मूला आपको पता है कि नहीं, because ये तो बात तय है शायद ही ये पैटर्न को एग्जाम में बना पाए, वो पॉसिबल नहीं है। तो ट्रिक अगर आपको समझ आती है तो मामला सेट हो जाएगा। कमेंट करके मुझे बताइएगा ये पूरा पैटर्न आप फॉलो कर पाए कि नहीं। And this is the idea जो मैंने आपको बता दिया। Nth position अगर राइट हैंड साइड की, तो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितने हो जाते हैं sir? 2 raised to power n। And this there you have a fill in the blank, there you have a question. Right hand side से सिंबल बी होना चाहिए, फोर्थ पोजीशन है, बताओ कितने स्टेट होंगे। सो थोड़ा ट्रिक किया हालांकि मैंने ऑप्शन में, अगर आप फॉलो कर रहे हो तो आप समझ रहे होंगे 2 4 8 एंड नन, इन सब में से और कोई नहीं, none none base none of above, है ना। तो मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं सर, ये प्लेलिस्ट बहुत कमाल की है, 100 से ज्यादा वीडियो है, पूरा प्लेलिस्ट चेक करिए, टीओसी फोड़ा हुआ है, ये पढ़ने के बाद आप पढ़ना छोड़िए, किसी को पढ़ा भी सकते हैं। Your university exams, any competitive exams, interview, viva, हर चीज के लिए प्लेलिस्ट मोर देन सफिशिएंट है। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। किसी भी आप ईयर में है, कोई भी कोर्स कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड, ये चैनल आपको बहुत हेल्प करने वाला है। Yes, thank you so much. भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।